पायल को महिलाएँ अपने पैरों के अंदर पहनती हैं। वैसे तो पायल का टूटना काफ़ी आम हो सकता है, लेकिन ज्योतिष के अंदर और लोगों की मान्यताओं के अनुसार यह अशुभ या शुभ हो सकता है। वैसे देखा जाए तो पायल का टूटने को शुभ या अशुभ दोनों ही तरह से माना जाता है, लेकिन ऊपरी तौर पर देखा जाए तो पायल का टूटना अच्छा नहीं माना जाता है। हालाँकि यह मान्यताएँ हैं और जरूरी नहीं होता है कि यह हमेशा ही सच ही हो। कुछ लोग इनको मानते हैं तो कुछ लोग इनको नहीं मानते हैं। यदि आप इस तरह की मान्यताओं पर भरोसा करते हैं तो जान सकते हैं। सबसे पहले हम पायल टूटने की अशुभ मान्यताओं के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद पायल टूटने की शुभ मान्यताओं के बारे में बात करेंगे। नंबर वन, पति पत्नी के रिश्तों में तनाव होने का संकेत। यदि आपकी पायल टूट जाती है तो यह माना जाता है कि पति और पत्नी के रिश्तों के अंदर किसी वजह से तनाव हो सकता है। आपको चाहिए कि आप कुछ भी ऐसा ना करें जिससे कि आप दोनों के बीच दूरियां बढ़ जाएं। आप अपने रिलेशन की समस्याओं को दूर करने का प्रयास करें। पति के स्वास्थ्य का खराब होने का संकेत। दोस्तों, पायल टूटने को पति की बीमारी से जोड़कर भी देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि जल्दी ही आपके पति को किसी ना किसी तरह की बीमारी हो सकती है, उनकी हेल्थ खराब हो सकती है। हालांकि यह कोई गंभीर बीमारी के बारे में संकेत नहीं देता है, वरन यह एक आम बीमारी के बारे में संकेत दे सकता है जो कि जल्दी ही ठीक हो जाएगी। नंबर टू, धन हानि होने के बारे में संकेत देता है। दोस्तों, पायल का टूटना धन हानि के बारे में संकेत देता है। इसका मतलब ये है कि आपके यहाँ पर धन का नुकसान हो सकता है। आपका धन किसी ना किसी कार्य के अंदर खर्च हो सकता है। यह वहां पर भी खर्च हो सकता है जहां पर धन की जरूरत नहीं है। तो आपको चाहिए कि आप अपने धन को अधिक से अधिक बचाने का प्रयास करें। नंबर थ्री, दुर्घटना होने का संकेत। पायल का टूटना दुर्घटना होने से जोड़कर देखा जाता है। तो आपको चाहिए कि आप जो भी काम कर रही हैं उस काम को सावधानी पूर्वक करना चाहिए, नहीं तो फिर आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। दुर्घटना से बचने का बस एक ही उपाय है कि आपको अपने कार्य के अंदर सावधानी बरतनी होगी। नंबर फोर, बुरी किस्मत का संकेत। दोस्तों, यदि अफ्रीका की बात करें तो आपको बता दें कि वहां पर पायल का टूटना अशुभ माना जाता है। यदि बार बार आपकी पायल टूट रही है तो ये संकेत देता है कि आपकी किस्मत बुरी हो सकती है। ये संभव हो सकता है कि आपका समय सही नहीं चल रहा है। आपको अपनी किस्मत को बदलने के लिए उपाय करने की जरूरत हो सकती है। इसके अलावा वहां पर पायल टूटने को बुरी ऊर्जा से जोड़कर भी देखा जाता है। नंबर फाइव, पायल टूटने के शुभ संकेत। ऐसा नहीं है कि पायल टूटने को हमेशा ही अशुभ माना जाता है। कुछ मान्यताओं के अनुसार पायल का टूटना शुभ भी हो सकता है। तो यहाँ पर हम कुछ इसी तरह की मान्यताओं के बारे में बात करने वाले हैं।
जिनके अनुसार पायल का टूटना अशुभ होता है। तो आइए जानते हैं इस तरह की मान्यताओं के बारे में। नंबर सिक्स, बुरी नज़र से बचाती है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि जब कोई आपके ऊपर बुरी नज़र डालता है तो उसकी वजह से पायल टूट जाती है, क्योंकि वो बुरी ऊर्जा को सोख लेती है। इसकी वजह से आप बुरी ऊर्जा से बच जाते हैं और उसका असर आपके ऊपर ना होकर पायल के ऊपर हो जाता है। नंबर सेवन, नई शुरुआत का संकेत। जब पायल पुरानी हो चुकी है और वो टूट जाती है तो ये जीवन के अंदर नई शुरुआत का संकेत होती है। ऐसा माना जाता है कि जल्दी ही आपके जीवन के अंदर नई शुरुआत हो सकती है। मतलब आप अपने जीवन के अंदर पुरानी चीज़ों को छोड़ सकते हैं और उसके स्थान पर नई चीज़ों को कर सकते हैं। नंबर एट, बुरी ऊर्जा के असर से आपको बचाती है। दोस्तों, पायल टूटने के बारे में ये भी कहा जाता है कि यह आपको बुरी ऊर्जा से बचाने का काम करती है। ये बुरी ऊर्जा को सोख लेती है, जिसकी वजह से बुरी ऊर्जा का असर आपके ऊपर नहीं होता है और आपके ऊपर एक तरह से आने वाला संकट टल जाता है, इसलिए पायल का टूटना शुभ होता है।